हेलो दोस्तों साकत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो काईस आज की सोड़ों में हमापको ऺताने वाले हैं कि अगर कालिंग टाइम रिंग टोन रिंग नहीं कर रहा है मतलब कि इन टोन नहीं बशता है जब कोई कॉल कर रहा है यह आपको पता नहीं चल पाता है तो कैसे आप इस प्रॉलम को 100% से ही कर सकती हैं तो गाइस अगर आप चैनल पर पहली 12 हैं तो वडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो सबसे पहले आपको करना के आए मोवाइल के सेटिंग्स में जाना है फिर आपको यहाँ पर एक option मिलेगा है तो पर नीचे आएंगे तो sound and vibration नाम का तो गाइस आपको sound and vibration नाम की सेटिंग पर किलिक कर देना है जैसे किलिक करेंगे अब यहाँ पर देखिए sound mode का एक option रहेगा आपको इस पर सबसे पहले किलिक करना है और अगר यह vibrate यह silent पर होगा तो आपको ringing पर किलिक कर देना है जो ringing लिखा हुआ है इस पर किलिक कर देना है अब दूसरी बात यहाँ पर volume की है volume आपको यहाँ पर full रखना है जो भी volume है उसे यहाँ पर full रखना है या फिर आप अपने volume बटन को दबाएंगे जिसे आवाज कम जादा करते हैं तो यहाँ से भी आप कर सकते हैं कम जादा तो आपको यहाँ से full रखना है volume को अब आपको आजाना है तोड़ा नीचे अब यहाँ पर volume button function पे किलिक करना है और यहाँ से media volume पे किलिक करना है देखिए volume button function media volume अब इसके नीचे आना है तो ringtone का एक option मिलेगा आपको इस ringtone वाले option पे किलिक करना है हो सकता है आपके phone में आगे पीछे setting दिया हो तो आप थोड़ा चेक कर लेना तो आपको ringtone पे किलिक करना है SIM 1, SIM 2 दोनों मिल जाएंगे आप किसी पे किलिक कर सकते हैं जिस पे problem आ रही है तो यहाँ पर देखिए हम किलिक कर दिये अब गाईस यहाँ से ringtone आपको एक बार change करना है चेक करने के लिए आप system ringtone को यहाँ से ले सकते हैं यहाँ सिस्टेम ringtone काफी अच्छे अच्छे होते हैं आप इन में से किसी को भी ले सकते हैं या फिर गाईस अगर आप अपने mobile के किसी गाने को लगाना चाहते हैं तो select from files पे किलिक करके आप यहाँ से ले सकते हैं किसी गाने को देखिए मैंने लगाया हुआ है अब आपको बैक आना इतना करने के बाद इसी प्रकार आप दोनों SIMP पे कर लेना इतना करने के बाद SIMPLY आपको आना है बैक mobile के home screen पर और अब power button को दबा के रखना जिससे mobile को लोग करते हैं और गाईस यह सबसे main काम है आपको अपने mobile को एक बार restart या reboot कर लेना है कर लिजिए एक परा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू